नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जीएस, आप देख रहे हैं Gurujiforanyindianexam YouTube channel, जहां पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और देखिए, हमने संस्कृत की शिक्षण विद्या सारी पढ़ ली है, लगभग अब शिक्षण सिद्धांत बचे हैं, वो दस सिद्धांत है, वो मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा, उसके अंदर बता दिया जाएगा आपको। इसीलिए मैंने अब क्या व्याकरण के टॉपिक लेने शुरू कर दिए। ऐसा प्रश्न क्यों आया कि सीरीज मैंने एसएसटी के अंदर तो चलाई रखी है, इसीलिए मैंने सोचा इसमें भी चला लूं। इसके अंदर देखिए एक किस question आया हुआ है कि पाणिनि शिक्षायाम वर्णानाम संख्या वर्तते, पाणिनि की जो शिक्षा थी उसके अंदर वर्णों की संख्या कितनी बताई गई है, ठीक है। तो इस question के अंदर मैं आपको वो चीजें पढ़ा दूंगा जो आपके हर समय कंफ्यूज करती है कि यम वर्ण क्या होता है, जीवा मूल्य वर्ण क्या होता है, उपधिमान्य वर्ण क्या होता है, ये सारी चीजें इसमें मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों लास्ट तक बने रहना, आपको वीडियो बहुत अच्छा लगेगा ऐसा मुझे लगता है, देखना, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर इसका आंसर तो था भाई, ये question आया था REET 2016 के अंदर, ये question आया था। कब आया था? REET 2016 के अंदर ये question आया था कि भाई पाणिनि की शिक्षा के अंदर वर्णों की संख्या कितनी है। तो ये देखिए इसका आंसर था तिरसठ या चौसठ। अब पहली चीज तो यहीं पे कंफ्यूज हो जानी चाहिए, आपके दिमाग में आना चाहिए सवाल कि ये तिरसठ या चौसठ क्या है। तो ये जो तिरसठ और चौसठ है ना, इसका फिर भी मैं अभी आपको बता दूंगा। तो चलिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखिए ये जो question आया ना, इसी के लिए, इसी question को लेकर मैंने पहले आपको जो ये वर्णमाला है ना, पूरी की पूरी वर्णमाला आपको बता देता हूं कि पाणिनि ने किस प्रकार शिक्षा के अनुसार जो अपने वर्णमाला बनाई थी वो देखिए। ये देखिए पाणिनि की शिक्षा के अनुसार वर्णमाला। पाणिनि शिक्षा में भगवान शंभु के मतों में वर्णों की संख्या तिरसठ या चौसठ स्वीकार की गई। भगवान शिव थे ना, उनके मत में जो पाणिनि ने तिरसठ या चौसठ जो वर्ण है स्वीकार किए, ठीक है। तो तिरसठ या चौसठ क्या है, पहली चीज आपको मैं यहां से बता देता हूं, तिरसठ या चौसठ क्या है। तो ये जो आपको दिख रहा है ना, ये लिरी, ये लिरी है ना, सिर्फ दो ही होता है, ये न ह्रस्व होता है और प्लुत होता है, ये दीर्घ होता ही नहीं। पहली बात तो आपको यहाँ पे क्लियर क्लियर करनी है अपने दिमाग में बिठाना इस बात को कि ये लिरी है ना, ये एक तो ह्रस्व होता है, एक होता है प्लुत। देखिए कभी कभी इसको ह्रस्व मान, खाली प्लुत ही मान लिया जाता है, तब तो ये रह जाता है एक, और अगर इन दोनों को गिना जाता है तो हो जाते हैं दो। तो ये यहीं से तिरसठ और चौसठ बनते हैं। चलिए अब मैं आपको पूरी डिटेल में बता देता हूं कि देखिए पाणिनि ने स्वरों की संख्या बताई थी इक्कीस या बाईस। कितनी बताई? इक्कीस या बाईस। अब आप सोचोगे सर ये इक्कीस या बाईस कैसे? तो देखिए आपके सामने लिखा है कि अ इ उ री, ये ह्रस्व स्वर है। अब इनको देखिए अ इ ई उ उ उ ऐसे बोलते हैं ना, तो ये दीर्घ और प्लुत की भी ध्वनि आ जाती है। तो इनको गुणा कर दिया तीन से, मतलब कि ये चार है और इनको एक ए से तीन ध्वनियां, एक ए हो गया खुद, एक फिर बनेगा इसका दीर्घ और इसका बनेगा फिर प्लुत। तो हो गए ये ए भी तीन, ये भी तीन, ये भी तीन और ये तीन, कुल मिलाकर हो गए ये बारह। कितने हुए? बारह। चलिए बारह तो कंप्लीट। अब ये लिरी का मैंने बता ही दिया आपको कि लिरी को है जो ये ह्रस्व होता है और ये होता है प्लुत। क्या होता है? ह्रस्व होता है या प्लुत होता है। अब दो देखिए, यहाँ पे देखिए यहाँ पे ये हस्व लिखा और ये प्लुत लिखा, तब तो ये दो गिने जाएंगे, और नहीं तो फिर ये हस्व ही गिना जाता है, ठीक है। तो इसको आपको समझना है, इसे कभी कभी एक माना जाता है, कभी दो, इसीलिए पाणिनि ने जो ये वर्णों की संख्या बताई है वो बताइए तिरसठ या चौसठ, समझ गए। तो यहां से देखिए जो स्वर है वहां से ही जो वर्ण है वो तो तिरसठ या चौसठ है ही, लेकिन व्यंजन जितने बताए उतने ही रहेंगे। वो जो स्वर है ना उसमें देखिए इक्कीस या बाईस बताए पाणिनि ने। चलिए ये देख लीजिए ए ओ आई औ ये है, तो इनके भी देखिए डबल कर लीजिए आप, ठीक है। तो इनके कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, समझ गया। इनके दीर्घ और ये ये ह्रस्व होते नहीं, ये दीर्घ ही होते हैं, ठीक है। दीर्घ और प्लुत ये दो बन जाते हैं। तो ये हो गए कितने, इक्कीस या बाईस, आप गिन लीजिए आराम से, आपके सामने लिखा। अब हम चलते हैं जो आगे व्यंजन है उनके बारे में भी जान लेते हैं। आगे के जो वर्ण है ना पाणिनि ने बताए थे उनको भी अब देख लेते हैं। तो देखिए इसके अंदर पाणिनि ने आगे जो 25 स्पर्श व्यंजनों का उल्लेख किया, कितने, 25 स्पर्श व्यंजनों का उल्लेख किया है, जो देखिए के से लेके मैं तक है, ये ध्यान रखना, के से लेकर मैं तक स्पर्श व्यंजन है। चलिए ये बात आपने समझ ली। अंतस्थ व्यंजन य र ल व, य र ल व अंतस्थ व्यंजन है। देखिए मैं आपको एक चीज बता देता हूं, इस जो आप ये पढ़ रहे हो ना, अगर आपने यहाँ पे दिमाग नहीं रखा ना तो ये बात अच्छी नहीं, क्योंकि देखिए अपना मन पूरा यहाँ पे रखोगे तभी आपको याद होगा। क्योंकि मैं जैसे ही हम लास्ट में इस टॉपिक को खत्म करेंगे, मैं आपको यही इससे जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना बस यही पूछूंगा, इनमें से ही कुछ question पूछूंगा, ये ध्यान रखना और कुछ नहीं, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ आपका दिमाग यहाँ होना चाहिए, ध्यान से मन से पढ़िए, आपको समझ में जरूर आएगा, नहीं आएगा तो फिर फिर तो आप, आप मैं तो पूरी कोशिश कर रहा हूँ ना। तो देखिए अंतस्थ व्यंजन है, तो अंतस्थ व्यंजन है देखिए य र ल व, ठीक है, ये हो गए चार। ऊष्म व्यंजन स श स ह, क्या स श स ह, तो ये हो गए ऊष्म व्यंजन चार। अब अनुस्वार एक होता है, विसर्ग एक होता है, जीवा मूल्य। अभी जीवा मूल्य और उपधिमान्य इसका भी मैं आपको उदाहरण के माध्यम से समझाऊंगा। पहले तो आप ये समझ लीजिए कि ये तो है जीवा मूल्य का चिन्ह है, चिन्ह है, लेकिन ये ध्यान रखना इन दोनों का उपधिमान्य का भी चिन्ह यही होता है और जीवा मूल्य का चिन्ह भी यही होता है। लेकिन जीवा मूल्य के अंदर तो आता है क और ख, जीवा मूल्य के अंदर क्या आता है शब्द, वो वर्ण आता है, वो आता है क और ख, इन्हें बोलते हैं क्या, अर्ध विसर्ग बोलते हैं इन दोनों को, ठीक है। बोलते तो दोनों को ही अर्ध विसर्ग है, लेकिन अब देखिए यहां पे आपको इतना सा ध्यान रखना है कि ये जीवा मूल्य है ना, तो यहां पर इसमें बीच में तो आएगा क और ख, और ये उपधिमान्य है तो इसमें प और फ, फर्क इतना ही है, इसमें के और ख आता और इसमें प और फ आता, मतलब कि जीवा मूल्य में के और ख आता और उपधिमान्य में प और फ आता। लेकिन आपको अभी भी मुझे पता है याद नहीं है, तो एक ट्रिक बताऊं, एक सरल तरीका बताऊं। उप उपधिमान्य के अंदर देखिए प है तो इसके अंदर आप आराम से देख सकते हो इसमें भी प आएगा, क्योंकि इसमें आ, कोई भी पे का वर्ण नहीं आया, तो आप आराम से देख सकते हो कि हाँ इसमें पे है तो इसमें भी पे और फे होगा। चलिए आपको मैं इसका उदाहरण भी बता देता हूं पहले।
तो दोस्तों ये देखिए रामे क्रीडंती, तो ये देखिए के आया तो यहाँ पे क्या होगा, जीवा मूल्यम। हरि खनती, तो इसके अंदर देखिए ख आया तो जीवा मूल्यम होगा। भानुए पठती, तो इसमें पे आ गया तो उपउपधिमानी होगा। वृक्ष फलती, तो इसमें उपउपधिमानी होगा। इस प्रकार का ये शब्द आता है। देखिए ये जो चीजें है ना, ये सारी चीजें आपको कहीं एक जगह पे देखने को नहीं मिलेगी, इसीलिए मैंने ये वीडियो अपलोड किया है। देखिए बहुत अच्छी जानकारी है, आपको अच्छी लगेगी देखना। आगे आगे बढ़, अब आगे पाणिनि ने क्या बताया, यम वर्ण चार होते हैं, कुंग खुंग गुंग गुंग, कुंग खुंग गुंग गुंग। ये देखिए ये जो है ना वर्ण बहुत दिखते भी यमराज की तरह हैं, तो इनका नाम भी रख दिया यम वर्ण। अब मुझे पता आपको यहाँ पे कुछ भी समझ में नहीं है, इसीलिए तो इसीलिए तो मैंने आपके लिए देखिए ये रखा है। देखिए दोस्तों ये है यम वर्ण। यम वर्ण के अंदर देखिए आपको इसमें कुछ भी नहीं समझना, आपको मैं जो बात बता रहा हूँ वो सुनिए कि देखिए यम वर्ण होंगे ना, तो एक तो ये यहाँ पर ये सब देख लीजिए आप, पहले आप देखिए पल्लिकनी है ना, तो ये शब्द है, तो यहाँ पे द्वितीय ककार द्वितीय ध्वनि है जो के की है वो क्या कहलाएगी, यम कहलाएगी। आपको ये जो दूसरा के दिख रहा है ना, ये कहलाएगा ये, ये जो यम है ना। तो अब देखिए इसके अंदर मैं आपको एक बात बताऊं कि जो यदि यम वर्ण होंगे ना, तो उनके आगे किसी वर्ग का, किसी भी वर्ग का पंचम वर्ण होगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, तब वो वर्ण क्या कहलाएगा, यम वर्ण कहलाएगा। वैसे इतने question तो इसके नहीं पूछे जाते, लेकिन अब देखिए आपको मैं यम वर्ण के एक तो उदाहरण ये आपने देख लिया, और एक दो उदाहरण और बताऊंगा जिससे आपको पता चलेगा। मैंने अभी बताया ना कुंग खुंग गुंग गुंग, तो ये देखिए के से बंद, वो कुंग खुंग से के के आ गया। अब देखिए आगे देखते जाना ना। अब देखिए चखनोत्तु, तो ये शब्द है, तो इसके अंदर देखिए द्वितीय ककार जो द्वितीय ध्वनि है ना वो क्या कहलाएगी, यम कहलाएगी। यहाँ पे भी देख लीजिए ये ख ख है, तो ये जो है ना ख, ये क्या है, क्या यम वर्ण है। यहाँ पे अग्नि है तो इसमें जो ये ग, दूसरा ग है ना, तो ये भी यम वर्ण है। देखिए ये ग लिखा और इसके आगे क्या है, ये देखिए पंचम वर्ण है कि नहीं, इसके आगे न है तो ये पंचम वर्ण है कि नहीं। इसमें देखिए घ और घ दो है, लेकिन ये जो अंतिम घ है इसके आगे देखिए ये क्या है, न है। तो उसमें क्या बताया गया था, किसी भी वर्ग के अंतिम पंचम वर्ण अगर आ जाए तो ये देखिए पंचम वर्ण है, और इसे कहते हैं देखिए द्वितीय घकार, ये जो दूसरा ग है ना ये क्या कहलाएगा, यम वर्ण। तो चलिए ये तो देख लिया आपने यम वर्ण के बारे में। अब हम देखते हैं आगे दुस्पृष्ट। तो हमने देखिए यम देख लिया और रूप धीमान्य और ये सारे जीवा मूल्य ये सब देख लिया। अब ये लास्ट बचा अंतिम जो वर्ण है वो है, पाणिनि ने माना था एक दुह स्पृष्ट वर्ण है, जो देखिए इस प्रकार का होता है। हम बोलते हैं ना आ, आ, कुछ देखिए राजस्थानी के अंदर इस शब्द को लगभग प्रयोग किया जाता है, है ना। इसको आधा मतलब ले वो ले नहीं बोल सकते जो हमारे वर्ण के वर्णमाला के अंदर आता है वो ले नहीं, ये थोड़ा अलग सा ले, ये अंदर अंदर की ओर होता है। ये देखिए जब हम ठे लिखते हैं और इसको ऐसे लिखते हैं ना तो ये बन जाता है ले। तो देखिए इसकी जो परिभाषा है ये भी बता देता हूँ और शब्द कैसा है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो दोस्तों देखिए ये है दुह स्पृष्ट, मतलब कि वैदिक प्रक्रिया में डे से पहले, डे से पहले तथा बाद में स्वर के होने पर डे के स्थान पर दुह स्पृष्ट, मतलब कि ये देख लीजिए आप, ये इसको देख लीजिए, ये है, इसे कहते हैं दुह स्पृष्ट वर्ण। देखिए आदेश हो जाता है, जैसे ये, ये लिखा है इड्डे, इड्डे लिखा है तो देखिए आ, ई, ई, जो ये डे है ना, यहाँ पे क्या बताया गया, डे से पहले और बाद में, डे से पहले और बाद में देखिए क्या है, वह स्वर है या नहीं है, दोनों में स्वर है, तो इसका क्या बन गया, ये बन गया इल्टे। इसे हम आधा ले और ठे बोलते हैं ना, इल्टे ऐसा बोलते हैं ना, इट्ठे इट्ठे। तो ये देखिए मड़े, तो ये देखिए इसके अंदर देखिए मृडे है ना, तो ये भी डे है और इससे पहले ये जो स्वर है और ये भी स्वर है, तो इसको भी इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो ये था दोस्तों द्विष्टभ द्विस्पृष्ट जो वर्ण था ये था। और देखिए अब हम पढ़ेंगे, हमने देखिए पाणिनि शिक्षा के अनुसार जो वर्णमाला थी इसका मैंने आपको पूरा का पूरा जो विवरण था बता दिया। लेकिन अब देखिए मैं आपको एक और बात बता देता हूँ कि यहाँ पे ये जो देखिए यहाँ पे ये है ना, ये चार, ये क्या है, अयोगवाह, क्या है, इन्हें कहते हैं अयोगवाह। तो आपके question आएगा कि अयोगवाह कथी, अयोगवाह कथी तो क्या बोल सकते हैं आप, चार देखिए अनुस्वार, विसर्ग, जीवा मूल्य और रूप धीमानी, इन्हें क्या कहते हैं अयोगवाह। ये देखिए इसमें question आएगा कि अयोगवाह कति, तो आपको ये बताना है। और यह question आ गया अयोगवाह क, अयोगवाह क्या है, तो ये आपको ये इसमें से आप ये बता सकते हो, यह चारों अयोगवाह है, अनुस्वार, विसर्ग, जीवा मूल्य और उपधीमान। दोस्तों ये होगा इसका, इस पार्ट का अगला वीडियो, माहेश्वर सूत्रों के बारे में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा और भी कुछ इसके अंदर मैं लेने वाला हूं। तो देखिए अब मैं आपको जो अभी मैंने पढ़ाया ना उसके बारे में कुछ question पूछ लेता हूं। तो आप मुझे बताइए स्पर्श जो वर्ण होते हैं उनकी संख्या कितनी, उस स्पर्श वर्ण की संख्या कितनी है, इसी वीडियो के अंदर मैंने पढ़ाया है। अंतस्थ वर्ण, वर्ण कौन कौन से हैं, दूसरा question आपके लिए, पहला question मैंने पूछ लिया, दूसरा question, तीसरा question मैं पूछता हूँ उसमें वर्ण कौन से हैं। चौथा question पूछता हूं मैं आपको जीवा मूल्य, जीवा मूल्य के अंदर जो ये चिन्ह होता है इस प्रकार का, इसके बीच में कौन कौन से वर्ण आते हैं ये बताइए, है ना। तो ये पांच पांच question तो मैंने पूछ लिए। और देखिए आपको मैं एक और question पूछूं कि यम, यम वर्ण कितने होते हैं, और लास्ट सवाल मैं पूछूं कि जो दुस्पृष्ट, दुस्पृष्ट जो वर्ण है उसके जो उसको किस प्रकार से लिखते हैं, ठीक है। तो ये मैंने पांच छह question पूछे और एक question और पूछ लूं मैं कि अयोगवाह कति, अयोगवाह कति, तो इस question का भी आंसर आपको आना चाहिए। ये मैंने पांच छह question आपको पूछे हैं, इसलिए पूछे क्योंकि इसी वीडियो के अंदर मैंने पढ़ाए। तो दोस्तों ये थी पाणिनि की शिक्षा के अनुसार वर्णमाला, क्या पाणिनि की शिक्षा के अनुसार वर्णमाला। आगे हम पढ़ेंगे, देखिए उच्चारण स्थान भी पढ़े पढ़ लेंगे, लेकिन इससे पहले हम मैं आपको माहेश्वर सूत्रों के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों एक चीज और बताऊंगा आपको कि आपने अगर मेरा नया चैनल subscribe नहीं किया ना तो उसको subscribe कर लीजिए, क्योंकि वहां पे मैंने पांच या छह जो संस्कृत संस्कृत के तो नहीं लिए, साइकोलॉजी के टेस्ट ले लिए। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर।